हिंदी निबंध स्त्री शिक्षा के विरोधी कुतर्कों का खंडन, जिसे लिखा है महवीर प्रसाद द्विवेदी जी ने। महवीर प्रसाद द्विवेदी जी का जन्म सन 1864 में उत्तर प्रदेश के रायबरेली ज़िले में हुआ। सन 1903 से लेकर 1920 तक उन्होंने हिंदी की विख्यात पत्रिका सरस्वती का संपादन किया। द्विवेदी जी ने हिंदी को नया रूप, नया आकर्षण भी प्रदान किया और इसके लिए वे हिंदी साहित्य में आज भी जाने जाते हैं। आइए हम इस पाठ पर अपनी चर्चा आरंभ करें। यह एक क्रांतिकारी लेख है जिसमें हमें उस समय के सामाजिक सुधार आंदोलन की झलक मिलती है। अगर हम उस समय की स्त्री मुक्ति आंदोलन की बात करें या स्त्रियों की दशा के बारे में बात करें तो हम ये पाएंगे कि उस समय आज़ादी के आंदोलन के समानांतर एक सामाजिक सुधार आंदोलन भी चल रहा था, जिसमें स्त्रियों की शिक्षा के बारे में बात की जा रही थी, पर्दा प्रथा को हटाने के बारे में बात की जा रही थी, बाल विवाह को रोकने के बारे में बात की जा रही थी और इस तरीके के बहुत सारे जो क्रियाकलाप हैं हमारे समाज में चल रहे थे समाज को सुधारने की दिशा में। तो यह जो पाठ है, यह जो निबंध है, द्विवेदी जी ने इसी आ, इसी मुद्दे को ध्यान में रख करके लिखा है और स्त्रियों की शिक्षा पर अपना विचार प्रकट करने की कोशिश इस पाठ में उन्होंने की है। तो द्विवेदी जी कहते हैं कि उस समय का जो अभिजात्य शिक्षित समाज था, यानी कि हमारे आसपास उस समय जो पढ़ा लिखा एक वर्ग था, कुलीन वर्ग था, उसके साथ सबसे बड़ी समस्या ये थी कि वह स्त्री शिक्षा का समर्थन खुलकर नहीं कर रहा था, या फिर कह लें कि उसका विरोध करने के लिए अजीबोगरीब तर्क जो है वह गढ़ रहा था। इससे लेखक को बहुत असंतुष्टि थी। जैसे कि कुछ कुतर्क जो उस समय के समाज द्वारा दिए जा रहे थे, खासकर पढ़े लिखे लोगों द्वारा दिए जा रहे थे, वह ये है कि जो हमारा संस्कृत काव्य है, जो हजारों साल पुराना है, उसमें जो कुलीन स्त्रियों के जो पात्र होते थे, जो कैरेक्टर्स होते थे, वह अपढ़ भाषा का प्रयोग करते थे, यानी कि ऐसी भाषा का प्रयोग करते थे जो कुलीन वर्ग द्वारा नहीं किया जाता था या पढ़े लिखे पात्रों द्वारा नहीं किया जाता था। तो पहला जो कुतर्क था वह यह था कि चूँकि हमारे संस्कृत काव्य में जो पात्र थे, स्त्री पात्र थे, वे अपढ़ भाषा का प्रयोग करते थे, इससे हमें यह पता चल जाता है कि स्त्रियों की शिक्षा को लेकर के हमारे इतिहास में स्वीकृति नहीं थी, तो अब इसकी क्या आवश्यकता है। दूसरा उन्होंने उदाहरण दिया कि जो अभिज्ञान शाकुंतलम नाटक था जिसे कालिदास ने लिखा, उसमें शकुंतला का जो पात्र है वह बहुत कटु भाषा का प्रयोग करता है दुष्यंत के लिए।
और यह भी स्पष्ट होता है उस नाटक से कि जो शकुंतला थी उसे कुलीन जो भाषा थी या जो संस्कृत भाषा थी, अभिजात्य भाषा थी, उसका ज्ञान नहीं था या उसका बहुत ही कम ज्ञान था। उसके बावजूद उसने जो है ऐसी कटु भाषा का इस्तेमाल किया। तो कुलीन वर्ग का कहना ये था या शिक्षित समाज का कहना ये था कि देखिए जो स्त्री है वो इतना कम पढ़ लिख करके भी जो है इतनी कटु भाषा का इस्तेमाल कर रही है, इतनी ख़राब भाषा का इस्तेमाल कर रही है, तो अगर वह ज़्यादा पढ़ेगी लिखेगी तब वो भाषा को जो है किस तरह से इस्तेमाल करेगी। तीसरा जो तर्क था शिक्षित समाज का, तर्क या कुतर्क कह लें उसे, वह यह था कि शकुंतला ने जो श्लोक रचा वह अपढ़ भाषा में था, यानी कि प्राकृत भाषा में था, और प्राकृत भाषा में हो करके भी उसने बहुत ही कटु शब्द दुष्यंत को कहे। तो इसका यह अर्थ लगाया गया कि अगर अपढ़ भाषा में भी, यानी कि आम बोलचाल की भाषा है या जिसे ग्रामीण भाषा भी कह सकते हैं, उसमें भी अगर स्त्री को पढ़ाया जाएगा तो वह भी घातक साबित होगा। ठीक उसी तरीके से जिस तरह शकुंतला उस भाषा में पढ़कर बहुत ही कटु भाषा का इस्तेमाल करती है, बहुत ही ख़राब ख़राब तरह से जो है वो दुष्यंत से बात करती है। तो ये तीन उदाहरण जो है शिक्षित समाज में कुतर्क के रूप में ज़्यादा प्रस्तुत किए जा रहे थे। लेखक ने इन सभी कुतर्कों का बहुत ही सिलसिलेवार और बेहतर तरीके से जवाब अपने इस निबंध में दिया है। जैसे कि पहला जो तर्क है वे प्रस्तुत करते हैं कि अगर हम ये मान लें कि स्त्रियाँ जो है वो प्राकृत बोल रही हैं तो इसका मतलब यह नहीं है कि वे अनपढ़ हैं। ये इस तरह हम कह सकते हैं कि उस समय का जो बहुत सारा साहित्य है, जो बौद्ध या जैन साहित्य है, वह प्राकृत में लिखा गया है। और यह इस बात का प्रमाण है कि जो बौद्ध और जैन साहित्य था वह ना तो दर्शन में किसी से अन्य भाषा से कम था, ना ही जो है वह विचार में किसी से कम था, और उसमें बहुत ही गहरी बातें उसमें लिखी गई हैं। तो अगर बौद्ध और जैन साहित्य प्राकृत भाषा में लिखा जा सकता है और इस ज्ञान को जो है इस भाषा में संरक्षित किया जा सकता है, तो अगर स्त्रियाँ प्राकृत बोल रही हैं तो इसका मतलब यह नहीं लगाया जा सकता कि वे अपढ़ हैं। दूसरा उदाहरण इसमें दिया गया है, दूसरा जो कुतर्क है उसका उत्तर उन्होंने दिया कि नाट्यशास्त्र की रचना जब या जिस समय में की गई थी उस समय संस्कृत आम या प्रचलित भाषा के रूप में प्रयोग नहीं की जाती थी, यानी कि उस समय में भी वह आम या प्रचलित भाषा के रूप में नहीं प्रयोग की जा की जाती थी। तो जो आम भाषा है, जो आम प्राकृत भाषा है या उस समय जो भी भाषा उस समय बोली जाती थी वह तो स्वाभाविक प्रयोग है। तो अगर स्त्रियाँ उसका प्रयोग कर रही हैं तो हम उसे क्या उनका अशिक्षित होना मान सकते हैं? और अगर हम मानेंगे तो उस समय की जो बहुसंख्य जनसंख्या है उसे भी हमें स्त्रियों के साथ-साथ अशिक्षित मानना पड़ेगा, जो हम नहीं मान सकते।
तीसरे कुतर्क के उत्तर में लेखक कहते हैं कि हमारे इतिहास में, हमारे अतीत में ऐसी ज्ञानी स्त्रियों की कमी नहीं थी जिन्होंने अपने ज्ञान का परचम लहराया। जैसे कि विश्ववरा, जिन्होंने वेद के बहुत सारे मंत्र लिखे और उसमें उनका दर्शन जो है हमें नज़र आता है, या फिर शीला, विद्या, गार्गी, ये जो स्त्रियाँ थीं इन्हों के ज्ञान के बारे में हमारे इतिहास में बहुत कुछ ठोस जानकारी मिलती है और आज भी हम इनका नाम आदर से लेते हैं। तो जब हम स्त्री शिक्षा की बात करते हैं तब हम इनका नाम क्यों भूल जाते हैं? इसी प्रकार से वे अत्रि ऋषि, मंडन मिश्र की पत्नियों का भी नाम लेते हैं जिन्होंने अपने जिन्होंने शास्त्रार्थ के दौरान अपने समय के बड़े से बड़े दिग्गजों को भी हरा दिया। इसी प्रकार से अगर हम देखें तो हम ये पाएंगे कि रुक्मणी ने जो पत्र कृष्ण के नाम लिखा और उसे एक ब्राह्मण के हाथ से जो है उन्होंने उनके पास भिजवाया, वह पत्र भी अपने आप में उस समय की जो स्त्री है उसका जो उसकी उसका जो ज्ञान है, उसकी जो समझ है, उसका अपने आप में एक जीता जागता उदाहरण है। तो लेखक ने इस प्रकार से ये सभी तर्क प्रस्तुत किए कि चाहे स्त्रियां प्राकृत ही जानती हों, यह भी इस बात का प्रमाण नहीं कि वे शिक्षित नहीं हैं, या फिर जब हम संस्कृत काल की अगर हम बात करें तो उस समय में भी अगर स्त्रियां नहीं जानती कि संस्कृत में किस तरह से बातचीत की जाती है तो यह भी अशिक्षा का प्रमाण नहीं है, क्योंकि उस समय बहुत बड़ी अधिस जो अधिसंख्य आबादी थी वह खुद भी जो है संस्कृत का प्रयोग नहीं करती थी। और तीसरा जो है उन्होंने उदाहरण दिया जिसमें उन्हें उन्होंने कई स्त्री पंडितों के नाम जो है उन्होंने गिना दिए। इससे भी आगे जब चलते हैं तब वे सबसे मजबूत तर्क अपना इस निबंध में सामने रखते हैं और लेखक कहते हैं कि मान लिया जाए कि अतीत में कोई भी स्त्री पढ़ी लिखी ना भी रही हो, जैसा कि हमारे शिक्षित लोग कुतर्क कर ही रहे थे, हम ये मान लेते हैं कोई भी स्त्री पढ़ी लिखी ना भी रही हो तो भी स्त्री को पढ़ाना आज के समय के लिहाज से या आज के समय की मांग के हिसाब से बहुत आवश्यक है। और हम अपने समाज में जब इतने बड़े-बड़े बदलावों को स्वीकार कर रहे हैं, आज हम ज्ञान के रूप में पश्चिम के साथ कंधे से कंधा भिड़ाकर चलना चाह रहे हैं और उन पुरानी मान्यताओं को छोड़ चुके हैं, जैसे कि समुद्र पार करना भी अपने आप में निषिद्ध था, लेकिन आज हम उस चीज़ को नहीं मानते, तो ऐसे में हम स्त्रियों को पढ़ाने से पीछे कैसे हट सकते हैं। एक और कुतर्क जो है वो सुशिक्षित समाज द्वारा दिया जा रहा था, वो ये कि स्त्रियों को पढ़ाने से अनर्थ हो रहे हैं, यानी कि अगर स्त्री पढ़ रही है तो वह अपने अधिकार के प्रति सजग हो रही है और इसके माध्यम से समाज में एक टूटन पैदा हो रही है, एक दरार पैदा हो रही है, या फिर परिवार की जो संरचना है वह उसमें जो है वह बिखर रही है।
लेकिन अगर हम यह माने कि स्त्री को पढ़ाने से समाज में अनर्थ हो रहा है, तो यह भी सही है कि पुरुषों को भी पढ़ाने से जो है अनर्थ पैदा हो रहा है। यानी कि आ, इतने पुरुष जो पढ़ लिख रहे हैं, कोई बम बना रहा है, कोई परमाणु हथियार विकसित कर रहा है, कोई विनाश के हथियार और साधन जुटा रहा है, तो ये सब तो समाज के लिए, मानवता के लिए घातक ही हुए ना। तो अगर हम पुरुषों को पढ़ाने पर रोक नहीं लगा सकते यह कहकर कि उनको पढ़ाने से अनर्थ हो रहा है, तो स्त्रियों को पढ़ाने से हम कैसे कह सकते हैं कि अनर्थ हो रहा है? तो ये तर्क उन्होंने बहुत मजबूती से अपने इस निबंध में सामने रखा। इसके आगे एक और मजबूत तर्क लेखक प्रस्तुत करते हैं, वह ये है कि क्या अन्याय का विरोध करना अनर्थ है? यानी कि हमारा जो सुशिक्षित समाज है वह शकुंतला का उदाहरण देकर कहता है कि शकुंतला आम बोलचाल की भाषा में भी, प्राकृत भाषा में भी दुष्यंत के प्रति कड़वे वचन का इस्तेमाल करती है। एक पुरुष के लिए इतने असभ्य शब्दों का इस्तेमाल करती है, तो क्या वह इस्तेमाल करना गलत था? मतलब एक पुरुष जो अपनी स्त्री को भूल चुका है, उसे स्वीकार नहीं कर रहा है, उसे अपना नहीं रहा है, तो ऐसे में क्या स्त्री अगर उसे उसकी आलोचना कर रही है या उसका प्रतिरोध कर रही है तो क्या हम उसे गलत करें, गलत माने? तो क्या हम उसे न्याय संगत मान लें? इसी प्रकार से रामायण में जब सीता का उदाहरण दिया जाता है कि सीता जो है वो राम के प्रति कठोर वचनों का इस्तेमाल करती हैं, तो वह भी एक अन्याय के विरोध के रूप में सामने आता है। उसे हम इस प्रकार से नहीं देख सकते कि स्त्री जो है वह पुरुष के विरुद्ध कटु शब्दों का इस्तेमाल कर रही है। वह तो अपने न्याय के लिए लड़ रही है, वह अन्याय का विरोध कर रही है। तो ये सभी मजबूत तर्क हमारे जो लेखक हैं महवीर प्रसाद द्विवेदी जी, वे अपने इस निबंध में मजबूती से सामने रखते हैं। तो कुल मिलाकर इस निबंध का तात्पर्य यह निकलता है कि स्त्री शिक्षा हमारे समाज के लिए बहुत ही अपरिहार्य है और इसी को महवीर प्रसाद द्विवेदी जी ने अपने इस निबंध में स्थापित करने की कोशिश की है। यदि हम स्त्री शिक्षा का समर्थन नहीं करेंगे, यदि हम स्त्री शिक्षा को आगे लेकर के नहीं जाएंगे, तो हमारा यह समाज विकसित नहीं हो सकता। अब हम उस समय के परिप्रेक्ष्य में अगर देखें, सन 1900 से लेकर 1920, 1930 का जो समय था, उस समय आ, हमारे देश में अशिक्षा एक अपने आप में एक बहुत बड़ी समस्या के रूप में उपस्थित थी। उसमें भी स्त्री शिक्षा की तो बहुत ही दुर्दशा थी। तो यदि इतना बड़ा वर्ग यानी समाज की आधी आबादी अगर हम अशिक्षित रखें और यदि हम उसे अशिक्षित रखने के कुतर्क गढ़ें, तो इससे ज़्यादा घातक हमारे समाज के लिए आखिर क्या हो सकता है।
क्या आधी आबादी को अशिक्षित रखकर हम अपने समाज को आगे ले जा सकते हैं? क्या आधी अशिक्षित आबादी को लेकर हमारा देश यूरोप की बराबरी कर सकता है? और यही चिंता हमारे जो लेखक हैं महवीर प्रसाद द्विवेदी या उनके जो समकालीन दार्शनिक विचारक लेखक थे, उनके भीतर यही बेचैनी थी कि हम किसी भी तरीके से स्त्री शिक्षा को दरकिनार नहीं कर सकते। द्विवेदी जी लिखते हैं कि हमारे समाज में जो इस तरह के कुतर्क गढ़ने वाले लोग हैं, इनके लिए तो दंड की व्यवस्था होनी चाहिए। यानी कि वे इसके हिमायती हैं कि अगर कोई अपने कुतर्कों के माध्यम से स्त्री शिक्षा को रोकने की कोशिश करे तो उन्हें बाकायदा दंड देने की आवश्यकता है। यानी कि अगर उन्हें दंड देकर रोका जा सकता है तो भी यह करने की आवश्यकता है। तो इस प्रकार से यह जो लेख है पूरा, यह स्त्री शिक्षा को अपने केंद्र में रखकर चलता है और उसकी गरिमा को, उसकी आवश्यकता को अपने समय के संदर्भ में स्थापित करता है। प्यारे छात्रों, स्त्री शिक्षा का जो मुद्दा है, स्त्री शिक्षा की जो चिंता है, वह उस समय की ही चिंता नहीं थी, वह आज भी हमारे समाज की चिंता बनी हुई है। आज भी हमारे देश में स्त्री शिक्षा का स्तर बहुत नीचे है। तो एक तरह से देखा जाए तो यह जो निबंध है, यह आज भी पूरी तरह से प्रासंगिक है। इसे हमें पूरी गंभीरता से समझना बहुत आवश्यक है ताकि हम स्त्री शिक्षा के क्षेत्र में भी गंभीरता से काम कर सकें। लेख के अंत में, निबंध के अंत में लेखक कहते हैं कि बहुत से लोग यह भी तर्क देते हैं कि जो शिक्षा व्यवस्था है वह उस तरीके की नहीं है कि स्त्री को जो है उसमें शामिल किया जाए। यानी कि जो स्कूल हैं या फिर जहाँ पर शिक्षा दी जा रही है वह किस तरह की जगह है, या फिर शिक्षा में जो है पढ़ाया क्या जा रहा है। तो लेखक ये कहते हैं कि इन आ, मुद्दों पर अलग से बहस की जा सकती है कि हमारी शिक्षा व्यवस्था कैसी होनी चाहिए, उसमें हमें क्या-क्या पढ़ाने की आवश्यकता है, किन विषयों को उसमें शामिल करने की आवश्यकता है। विज्ञान है, गणित है, समाजशास्त्र है या समाज विज्ञान के जो भी विषय हैं या फिर इतिहास है, ये जितने भी विषय हैं इनमें से क्या-क्या हमें पढ़ने की आवश्यकता है और क्या-क्या पढ़ने की आवश्यकता नहीं है, इस पर बाकायदा बहस की जा सकती है। इस पर भी बहस की जा सकती है कि क्या शिक्षा किसी स्कूल जैसी जगह पर ले जाकर दी जाए या वो घर में भी दी जा सकती है, इस पर भी बहस की जा सकती है। इस पर भी बात की जा सकती है कि शिक्षा प्रदान करने की सही उम्र क्या होनी चाहिए, क्या वो पाँच साल की उम्र में शुरू की जाए, क्या वो दस साल की उम्र में शुरू की जाए, इस पर भी बहस की व्यापक संभावना हमारे बीच उपस्थित हो सकती है। उस समय की जो ब्रिटिश शासन व्यवस्था थी वह शिक्षा को अपने हिसाब से देख रही थी कि शिक्षा जो है वो अंग्रेजी में होनी चाहिए या फिर शिक्षा इस तरह से होनी चाहिए जो युवा पीढ़ी को इस तरह तैयार करे कि अंग्रेजी शासन व्यवस्था को जो क्लर्क चाहिए या उनके शासन को चलाने के लिए जो लोग चाहिए वो उससे तैयार हो सकें। तो इस पर भी बहस की काफ़ी गुंजाइश थी। इसे महवीर प्रसाद द्विवेदी जी ने अपने इस निबंध में इंगित किया है। तो कुल मिलाकर वे ये कहते हैं कि शिक्षा व्यवस्था की ये जो सारी खामियां हैं, ये जो ये जो सारी कमियां हैं, इन पर खूब बहस की जा सकती है, इन पर बातचीत की जा सकती है और वह अपने आप में एक अलग मुद्दा है। लेकिन इसके बहाने से हम यह नहीं कह सकते कि स्त्री को शिक्षा ना प्रदान की जाए। जब यही सब तर्क देकर हम लड़कों को स्कूल जाने से नहीं रोक रहे, तो यही कुतर्क देकर हम स्त्रियों को किस तरीके से या बालिकाओं को किस तरीके से स्कूल जाने से रोक सकते हैं। तो महवीर प्रसाद द्विवेदी जी इस पर भी सवाल खड़ा करते हैं। ये जो निबंध है यह कुल मिलाकर स्त्री शिक्षा के खिलाफ जितने भी कुतर्क हमारे समाज में उस समय गढ़े जा रहे थे और उनमें से कई तो आज भी गढ़े जा रहे हैं, उन पर एक जोरदार प्रहार करता है। इससे हमें ये भी पता चलता है कि जो हमारे लेखक हैं वह अपने समय, अपने समाज के प्रति कितने सजग थे और ख़ासकर स्त्री के मुद्दों को लेकर के भी वे कितने जागरूक थे और अपने समय के हिसाब से कई साल आगे की सोच रखते थे। तो छात्रों, मैं आशा करता हूँ कि इस पाठ के जरिए आपने तत्कालीन समाज में स्त्री शिक्षा की दुर्दशा को महसूस किया होगा और जाना होगा कि लड़कियों को पढ़ने से रोकने के लिए एक तथाकथित समाज भी किस प्रकार एकजुट हो गया था और तरह-तरह के कुतर्क गढ़ रहा था। दरअसल स्त्री शिक्षा को लेकर हम सभी को आज भी संवेदनशील होने की आवश्यकता है, क्योंकि आज भी इस स्थिति में पर्याप्त सुधार नहीं हुआ है। आप इस पाठ का स्वाध्याय करते हुए चिंतन मनन करते रहें। इसी शुभकामना के साथ हम एक नया पाठ लेकर फिर से उपस्थित होंगे। धन्यवाद।